Hello student, आज हम लोग unitdigit यानी इकाई अंक के बारे में देखेंगे, कॉन्सेप्ट देखेंगे। अगर अपन कोई भी evennumber से multiply करते हैं 5 का, तो जो हमारा उसका आंसर का जो unitdigit होता है वो भी 0 होता है। तो यहाँ पे evennumber बोलते हैं सम संख्याओं को। तो अगर अपन किसी भी सम संख्या से 5 का multiply करते हैं तो हमारा आंसर जो आता है उसका unitdigit हमेशा 0 होता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कुछ लिखे हुए हैं, एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं, ये सब अपन के evennumber है। Evennumber में हमने 5 का multiply किया है, जो हमारा आंसर आया देखिए सबके जो unitdigit है इसमें 0 है। That means इन सबका unitdigit 0 आया है। और यहाँ पे ये केवल 1 डिजिट का नंबर था, यहाँ पे आपके 3 डिजिट नंबर है, then यहाँ पे आपका 5 डिजिट नंबर है। तो जब अपन किसी भी evennumber को 5 से multiply करते हैं तो हमारा जो आंसर आता है उसका unitdigit 0 होता है। That means यहाँ से एक कॉन्सेप्ट आया कि evennumber को multiply करते हैं 5 से तो हमारा unitdigit या इकाई अंक ऑलवेज 0 रहता है। Thank you for watching.